दोस्तो नमस्कार दोस्तो एक मा और बेटी की पानी की टांके में डूबने से मौत होगा उस विवाहिता का करीब धाई साल पहले ही विवाह हुआ था और वो अपने ससुराल से पीर आई थी पानी के टांके पर पानी भर रही थी और इस दम्यान उसकी एक साल की मासूम बच्ची और उस दोनों की पानी के टांके में डूबने से मौत हुई है ऐसी उस विवाईता के प्रिजनों ने पुलिस में रिपोर्ट दिये हैं अलांकि इस पूरे मामले को लेकर पुलिस जाच परताल कर रही है यह गटना राजस्थान के बाड मेर जले के सिव कस्बे की है नेनू पत्नी जगदीश नेनू का विवाई आसे दो ड़ाई साल पहले हुआ था और बालोतरा में उसका विवाई हुआ था नेनू अपने पियर आई भी थी नेनू दोनों पानी के टांके में गिर गई और दोनों की पानी के टांके में डूबने से मौत होके ऐसी रिपोर्टन के परिजनों ने दिये हलांकि पुलिस अपने अलग-अलग एंगल से जाच परताल कर रही है उपकंड अधिकारी सिव माविर सिंग जोदा इस पूरे मामले को लेकर जाच कर रहे हैं और इस गटना के बाद पुलिस मौके पर पहुँची और दोनों के सब मोर्चरी में रखवाए हैं पोस्ट मार्टम के बाद परिजनों को सुपूर्द की जाएंगे और दोनों पक्स जो हैं पियर और ससुराल पक्स दोनों ही मोर्चरी पहुँचे हैं पुलिस जाच कर रही है तमाम पर करके तथए जुटा रही हैं और परीजनों के रिपोर्ट के अधार पर जाच कर रही है लेकिन अपने आप में दुखद ये गटना है कि किस तरीके से एक मा और उसकी एक साल की मासूम बेटी की पाने की टांके में डूबने से मौत हो गई बहुती दुखद ये दुर गटना है और ये तस्वीर है जो आप देख रहे हैं ये बाडमेर के जिलास पताल की मोर्चरी के है बाडमेर जिले के सिव कस्बे की ये गटना है नैनू का विवाद दो धाई साल पहले हुआ था और उसका विवाद बालोतरा में हुआ था अभी नैनू फिलाहाल अपने पिता के घर यानि पिहर आई भी थी सिव आई भी थी और कल साम को पाने के टांके में डूबने से नैनू और उसकी एक साल की मासूम बच्ची की दोनों की पाने में डूबने से मौत हुई है अब इस पूरे मामले को लेकर सिव थाना अधिकारी रा जगदिश जो की सिवकी रहने वाले हैं जो किता के घर में पानी के टाके माले है वो और उसकी बच्ची है अब देर दी इसमिस उसने काफ तुने में मौक्टे बगए गए और आज वो स्कुटने सभूने रिपोर्ट पेश किये उसकी आदात मर्द राच्ची एरह इसकी ज कि जोट रहे हिए बोना प्सव पस्तित निकि ओनी मौक्टी में इमानशा है खोस्माटम और जांस की खाली इसनी हिर्णावण